वहीं अमरित महुच सबकाज से अगास हुआ है प्रधान मंती नरेंद्र मोधी संबोधित कर रही है क्या खुछ कह रहे हैं प्रधान मंती नरेंद्र मोधी चले आपको सिधे वहीं लिए चलते हैं नमक कोई बहुत किम्ती चीज है ऐसा इसलिए क्योंकि नमक हमार यहां स्रम और समानता का प्रतीख है उस दौर में नमक भारत की आत्मनिरभरता का एक प्रतीख था अंग्रेजों ने भारत के मुल्यों के साथ साथ इस आत्मनिरभरता पर भी चोट की भारत के लोगों को इंग्लेंड से आने वाले नमक पर निर्पर हो जाना पड़े गांदी जी ने देश के उस पुराने दर्द को समझा जन जन से जुडि उस नब्स को पकड़ा और देखते ही देखते ही अंदोलन हर एक भारतिय का अंदोलन बन गया हर एक भारतिय का संकल पर बन गया साथियों इसी तरह आज हादी की लड़ाई में अलग-अलग संग्रामों अलग-अलग गटनाओं की भी अपनी प्रेणाएं हैं अपने संदेश हैं जिने आज का भारत आत्म साथ कर आगे बढ़ सकता हैं अठारा सो सत्तावन का स्वातंत संग्राम मात्मा गांधी का विदेश से लोटना देश को सत्याग्रव की ताकत फिर याद दिलाना लोकमान्य तीलक का पुर्ण स्वराज का आहवान नेताजी सुभाज संद्र बोच के नेत्रत्म में आजाधिन फोच का दिल्ली मार्च दिल्ली चलो ये नारा आज भी हिंदुस्तान भूल नहीं सकता है 1942 का अवे विश्मन यांदोरन अंग्रे जो भारत छोड़का वोद्गोश ऐसे कितने ही अंगिनत पड़ाओ जिन से हम प्रिर्णा लेते हैं उर्जा लेते हैं ऐसे कितने ही हुतात्मा सेनानी है जिनके प्रती देश हर रोच अपनी करतग्यता व्यक्त करता है 1857 की क्रांती के मंगल पांडे ताट्या टोपे जैसे वीर हो अंग्रेजों की फोच के सामने निर्बिक गरजना करने वाली राणी लक्ष्मी बाई हो कित्तुर की राणी चन्नमा हो राणी गाडीन लू हो चंदर से खराजा रामपसाद बित्मल बगत सी सुख़दे लेव राणी कितुस जी पोल रामा सामी जैसे वीर हो या फिर पंडित नहरू सरदार पटेल बाबा साब आमबेड कर सुख़द जन्रबोत मौलाना आजाद खान अब्दुल गफार खान भीर सावर कर जज़ए अंगिनत जन्नायक ये सभी महान वेक्तित्व आज़ाजी के आंदोलन के प्रस्थ दर्शक रहे है आज़ी के सपनों को भारत बनाने के लिए उनके सपनों का भारत बनाने के लिए हम सामुहिक संकल पर ले रहे हैं इनसे प्रेरणा ले रहे हैं साथियों हमारे स्वाधीनता संग्राम में ऐसे भी कितने आंदोलन है कितने ही संगर्श है जो देश के सामने उस रूप में नहीं आए जैसे आने चाहिए थे यह एक एक संग्राम संगर्श अपने आप में भारत की असत्य के खिलाब सत्य की शसक्त गोशनाये हैं यह एक एक संग्राम भारत के स्वाधीन सभाव के सबूत है यह संग्राम इस बात का भी साथ साथ प्रवाण है कि अंधियाएं शोशन और हिंसा के खिलाब भारत की जो चेतना राम के युग में थी महा भारत के कुरुक्षेत्र में थी हल्वी घाटी की रणभूमी में थी सिवाजी के उद्गोश में थी वही सास्वत चेतना वही अदम में शावरिय भारत के हर शेत्र हर वर्ग और हर समाज ने आजहादी की लड़ाई में अपने भीतर प्रज्वलित करके रखा था जनिनी जन्म भूमिश्च स्वरगाद अपिकरियसी ये मंत्र आज भी हमें पिलना देता है आप देखिए हमारे इसी तियाज को कोल आंदोलन हो या हो संगर्ष कासी आंदोलन हो या संथाल क्रांती कचोहा कचार नागा संगर्ष हो या कुका आंदोलन भील आंदोलन हो या मुंडा क्रांती सन्यासी आंदोलन हो या रमोसी संगर्ष कितूर आंदोलन त्रावनकोर आंदोलन बारडोली सत्यागरह चंपारन संत्यागरह संभलपूर संगर्ष चुवार संगर्ष मुंदेल संगर्ष ऐसे कितने ही कितने ही संगर्ष और आंदोलनों ने देश के हर भूभा को हर कालखन में आजादी की जोती से प्रज्वलित रखा इस दोरान हमारी सिख गुरु परंपरा ने देश की संस्कुरुती अपने रिची रिवाद की रख्षा के लिए हमें नहीं उरजा दी प्रेर ना दी त्याग और बलीदान का रास्ता दिखाया और इसका एक और अहम पक्ष है जो हमें बार बार याद करना चाहिए साथियों आजादी के आंदोलन की इस जोती को निरंतर जागुरुत करने का काम पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिन हर दिशा में हर खेत्र में हमारे संतों ने मांतों ने आचारियों ने बगवदों ने निरंतर किया था एक प्रकार से भक्ति आंदोलन ने राष्ट्र व्यापी स्वाधिनता आंदोलन की पिठी का तयार की थी पूर्वों में चैतनि महाप्रभूर आमक्रिश्य परमोश स्रिमत संकर देव जैसो संतों के विचारों ने समाच को दीशा दी अपने लक्ष पर केंद्रीत रखा पच्चिम में मिराबाई एकनाथ तुकाराम रामदाद नर्शी मेता हुए उत्तर में संत्रामानांत कबिर दास घुर्णना देख थंत्राई दास दक्षिण में मादवाचारिय निम्बकार चारिय बलभाचारिय रामानुजाय चारिये हुए बक्ती कान के इसी खंड में मलिक महबन जाईसी रस्खान सुर्दास केश्रवदास विद्यापती जैसे मानुभावनें अपनी रच्चन के कारण ये अंदोलन छेत्र की सीमा से बाहर छेत्र की सीमा से बाहर निकल करके परे भारत के जन जन को अपने आप में समेट लिया आजादी के नसांगें के सांदोलनों में ऐसे कितने ही सेनानी संत आत्माएं ऐसे अनेग वीर बलिदानी हैं जिनकी एक एक गासा अपने आप में इतिहास का एक एक स्वर्णि मद्याए है हमें इन महानायकों महानायकों उनका जीवन इतिहास भी देश के सामने पहुचाना है इन लोगों की जीवन गासाएं उनके जीवन का संगर्ष हमारे स्वतंत्रत आंदोलन के उतार चड़ाओ कभी सभलता कभी असभलता हमारी आज की पीड़ी को जीवन का हर पाट सिखाएगी एक जुड़ता क्या होती है लक्ष को पाने की जिद्ध क्या होती है जीवन का हर रंग वो और बहतर तरीके से समझेंगे भाई और बैनों आपको याद होगा इसी भूमी के वीर सपूत शाम जी कृष्ट वर्मा अंग्रेजों की धर्ती पर रहकर उनकी नाक के नीशे जीवन की आखरी सांस तक आजादी के लिए संगर्श करते रहे लेकिन उनकी अस्थियां साथ दसकों तक इंतजार करती रही कि कब उने भारत माता की गोद नसीब होगी आखिर कर दोजार तीन में याद करिए तमिल नाडू के 32 वर से नौजवान कोडी कात कुमरान उनको याद कीजिए अंग्रेजों ने उस नौजवान को सीध में गोली मार दी लेकिन उन्होंने मरते हुए भी देश के जंडे को जमीन में नहीं गिरने दिया तमिल नाडू में उनके नाम से ही कोडी कात सब्द जुड गया जिसका आर्थ है जंडे को बचाने वाला तमिल नाडू की ही वेलू नाचियार वो पहली मारानी थी जिनों अंग्रेजी हकुमत के खिलाब लडाई लड़ी थी इसी तरह हमारे देश के आदिवासी समाज ने अपनी वीर्ता और पराक्रम से लगातार विदेशी हकुमत को गुटनों पर लाने का काम किया जारखण में भगवान बिर्सा मुंडा उन्होंने अंग्री जों को चुनोती दी थी तो मुर्मु भाईयों ने संथान अंदोलन का नित्रत्व किया था ओडिसा के चक्रा विशोई ने लड़ाई छेड़ी तो लक्ष्मन नायग ने गांधिवादी तरीकों से चेतना फैलाई आंद्र प्रदेश में मन्यम विरुडी यानी जंगलों के हीरो अलूरी सिराराम राजु ने रंपा अंदोलन का बिगल फुका था पासल था खुंग चेरा ने मिज़राम की पहड़ियों में अंग्रेजों से लोहा लिया था ऐसे ही गोंधर कौवर लसिद बर्फुकन और सिरत सिंग जैसे असम और पुरुवत्तर के अनेकों स्वाधिंता सेनानी थे जिन्होंने देश की आज़ादी में योगदान दिया यहां गुजरात में बड़ोदा के पास जामुगाड़ जाने के रस्ते पर हमारे नाइका कौम के अधिवाचियों को बलिदान कैसे भूल सकते हैं मान गड़ में गोविन गुरु के देतरतों में सैंकड़ आदिवाचियों का नरसावार हुआ उन्होंने लड़ाई लड़ी देश इनके बलिदान को हमेशा याद रखेगा साथियों मा भारती के ऐसे ही वीर सपतों का इतियास देश के कौने कौने में गाउं गाउं में है देश इतियास के इस गौरों को सैज़ने के लिए पिछले छे सालों से सज़क प्रियास कर रहा है हर राज्य हर छेत्र में इस दिशा में प्रियास किया जा रहा है दान्डी यात्रा से जुड़े स्थल का पुनरधार देश ने दो साल पहले पुरा किया था मुझे खुद ही समसर पर दान्डी जाने का सवभागी मिला था अन्डमान में जहां नेता जी सुबाद बोज ने देश की पहली पहली आजाद सरकार बना कर तिरंगा फैराया था देश ने उस विश्मृत इतिहाज को भी भव्याकार दिया है अन्डमान निकोबार के वीपों को स्वतंतरदा संग्राम के नामों पर रखा गया है आज आज दिन सरकार के 75 साल पूरे होने पर लाल किले पर भी आयोजन किया गया तिरंगा फैराया गया और नेता जी सुबाद बाबू को सरदान ली दी गई गुजनात में सरदार बल्लभाई पटेल की विश्व की सबसे उची प्रतिवां उनके अमर गवरों को पूरी दुनिया तक पहुचा रही है जलिया वाला बांग में समारक हो या फिर पाई का अंदोलन के स्मृति में समारक सभी पर काम हुआ मामा साहबा मेड कर से जुड़े जो सान दसकों से बूले बिसरे पड़े थे उनका भी विकास देशने पंच तिरसके रुप में किया है इस सबके साथ ही देश ने आदिवासि स्वाधिनता सेरानियों के इतियात को देश तक पहुचाने के लिए आने वाली पीडियों के लिए पहुचाने के लिए हमारे आदिवासियों के संगर्स की कथाओं को जोड़ता हुआ देश में मिज्यम बनाने का एक प्रयाश शुर प्रवियम सिल्ता का प्रतिविद्ध पंभ है हम भारतिये चाहे देश में रहे हो या फिर विदेश में हमने अपनी महनत से खुद को साबित किया हुआ हमें गर्व है हमारे समिधान पर हमें गर्व है हमारी लोगतांत्री परमपराओं पर लोगतंत्र की जन्नी भारत आज भी लोगतंत्र को मजबूत्ती देते हुए आगे बढ़ रहा है ज्यान विज्यान से समर्द्ध भारत आज मंगल से लेकर चंद्रबा तक अपनी चाप छोड़ रहा है आज भारत की सेना का सावर्द अपार है तो आर्थिक रुप से भी हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं आज भारत का स्टार्ट अप इको सिस्टम दुनिया में आकर्शन का केंद्र बना है चर्चा का विशे है आज दुनिया के हर मंच पर भारत की शम्ता और भारत की प्रतिभागी गुंज है आज भारत अभाव के अंदकार से बहार निकल कर 130 करोर से अधिक आकांग्छाओं की पूर्ति के लिए आगे बढ़ रहा है साथियों ये भी हम सभी का सवभाग्य है आज आज भारत के 75 साल और नेताजी सुभाज दरवोस की जन्म जैनती के 125 वर्स हम साथ साथ बना रहे हैं